खबर भोपाल से, अगस्त में भी स्कूल नहीं खुलेंगे। प्रदेश के स्कूल 31 अगस्त तक बंद रहेंगे। सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूल बंद रहेंगे। सीएम शिवराज ने की स्कूल शिक्षा विभाग के कामकाज की समीक्षा। चिरायु अस्पताल से सीएम ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक की। समीक्षा बैठक के बाद स्कूल शिक्षा विभाग ने आदेश जारी किए हैं। आपको बता दें कि कल ही केंद्र सरकार की तरफ से अनलॉक थ्री को लेकर गाइडलाइन जारी की गई थी, जिसमें स्कूल कॉलेज बंद की बात कही गई थी। और अब मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी शिक्षा विभाग की बैठक के बाद यह फैसला लिया है और स्कूल शिक्षा विभाग ने आदेश जारी किया है कि अगस्त में भी स्कूल नहीं खुलेंगे। और सीधे रुख करते हैं राजधानी भोपाल का। संदीप भंवरकर जी मीडिया संवाददाता हमारे साथ जुड़ रहे हैं। संदीप, ये पहले तय हो गया था कल की गाइडलाइन के बाद कि स्कूल कॉलेज खुलने नहीं जा रहे हैं और अब मध्य प्रदेश सरकार ने भी ये फैसला लिया है कि फिलहाल अगस्त तक तो कम से कम स्कूल नहीं खुलेंगे। क्या कुछ कहा गया है आदेश में?
देखिए, ये आदेश आज तक के लिए लागू था और आज ही जब मुख्यमंत्री ने विभाग की समीक्षा की, गतिविधियों की समीक्षा की और कोरोना से जोड़कर इसे देखा तो केंद्र की गाइडलाइन के मुताबिक अभी स्कूल खोलने के आदेश नहीं है, स्कूल और कॉलेज दोनों।
हम्म
तो फिलहाल स्कूल शिक्षा विभाग के अधिकारियों को कहा गया कि ये आदेश जारी कर दिया जाए कि स्कूल अगले एक महीने तक नहीं खुलेगा और यह आदेश मध्य प्रदेश के सभी प्राइवेट और सरकारी स्कूलों पर लागू होगा। कोई किसी भी तरह का स्कूल नहीं खोला जा सकता है। अब अब शिक्षकों के संबंध में क्या आदेश है, इस बारे में आने वाले एक दो दिन में और क्लियर किया जाएगा।
हम्म
फिलहाल एक प्रक्रिया स्कूलों में चल रही है जिसमें शिक्षक खुद कॉलोनीज में, रिहायशी इलाकों में जा रहे हैं और बच्चों को इकट्ठा करके उनको पढ़ाई कराने का काम कर रहे हैं। ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं, लेकिन स्कूलों में पढ़ाई अभी अगले एक महीने तक प्रतिबंधित रहेगी। तो जाहिर बात है कि अब जो पढ़ाई होगी या तो ऑनलाइन होगी या फिर जो घंटी बजाओ अभियान चल रहा है स्कूली शिक्षा विभाग का, उस उसी के अंतर्गत शिक्षक खुद बच्चों के बीच में जाएंगे, उनके घरों के आसपास मोहल्लों में जाएंगे और फिर पढ़ाई कराएंगे।
संदीप, लेकिन बड़ा सवाल यह है स्कूल संचालकों के मन में भी और तमाम पेरेंट्स के मन में भी कि स्कूल आखिर खुलेंगे कब। हालांकि ये बात सही है कि कोरोना का खतरा बिल्कुल कम नहीं हुआ है और लगातार हर गुजरते दिन के साथ ये खतरा बढ़ ही रहा है। देश में पंद्रह लाख से ज्यादा मामले हो चुके हैं, लेकिन सवाल यही है कि स्कूल कब खुलेंगे, इसका जवाब कब मिल सकता है?
देखिए, जब तक कोरोना की स्थिति सामान्य नहीं होती है तब तक ये आदेश इसी तरह से लागू रहेंगे। एक एक जो मदद है, सुविधा ज़रूर दी है स्कूली शिक्षा विभाग ने और ये आश्वासन दिया है कि सिलेबस कम किया जाएगा। यानी संभव ये है कि जैसे सीबीएसई का 30 परसेंट सिलेबस कम किया जाएगा, उसी तरह से मध्य प्रदेश का स्कूली शिक्षा विभाग ही जब जब परीक्षाएं लेगा तब ये बता दे कि उसमें से कौन सा 30 परसेंट हिस्सा होगा जो परीक्षा के में शामिल नहीं किया जाएगा, एग्जाम्स उस पर नहीं होंगे, केवल सत्तर फीसदी पर ही बच्चों को एग्ज़ाम देना होगा। तो ये सहूलियत ज़रूर है। जो मुसीबत इस बात की भी है कि स्कूल संचालकों ने को को स्कूल शुरू करने की जल्दी है, ख़ासतौर पे प्राइवेट स्कूल्स में, क्योंकि उनकी फ़ीस जमा नहीं हो पा रही और इस, इसीलिए स्कूलों का रखरखाव और जो ज़रूरी खर्चे हैं वो जुटाना भी मुश्किल हो रहा है। मामला अदालत तक पहुंचा है। तो इस मसले को लेकर अभी असमंजस की स्थिति ज़रूर है कि आगे फाइनेंशियल क्राइसिस के दौर में स्कूल कैसे चलेंगे। तो ऐसे में ये असमंजस बरकरार है, लेकिन सरकार ये सोच रही है कि यदि स्कूलों में बच्चे पहुंचेंगे तो संक्रमण का खतरा हो सकता है और बच्चों में संक्रमण का खतरा ज़्यादा हो आ, माना जा रहा है, तो इसीलिए बच्चों को स्कूल नहीं भेजा जाएगा। पहले ये भी आशंका, ये एक बातचीत चली थी विभाग में कि बड़ों बच्चों को, बोर्ड परीक्षाओं वाले बच्चों को स्कूल में जाने की अनुमति दी जाए और सोशल डिस्टेंसिंग से कक्षाएं शुरू की जाए, लेकिन फिलहाल सरकार ने यह फैसला लिया है कि कम से कम अगस्त तक किसी भी तरह का स्कूल यानी हायर सेकेंडरी, हाई स्कूल हो या प्राइमरी हो, मिडिल।
बिल्कुल, अगस्त तक तो स्कूल नहीं खुलने जा रहे संदीप। अब इंतजार ये है कि अगस्त के बाद क्या कुछ फैसला लिया जाता है। शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी देने के लिए।